दुनिया की 5 सबसे खतरना खवाई जहाज की लेंडिंग नमर 5, हटसन नदी में की गई प्लेन लेंडिंग प्लेन का सफर हर किसी के लिए एक अलग अनुभो ले आता है किसी के लिए अच्छा और किसी के लिए बुरा कलपना करो कि आप किसी प्लेन से किसी जगा जा रहे हो प्लेन उडान भरने के कुछ समय बात पता चलता है कि प्लेन के इंजन में आग लग गई है आप क्या करोगे ये एक ऐसी ही सची घटना है जिसका कोई इंसान कलपना भी नहीं करना चाहेगा पर यही कलपना New York Seattle flight के प्रवासियों के लिए सच्चाई बन कर सामने आई Airbus A320 ये प्लेन उडान भरने के चंद मिन्टों में पंचियों से टकरा गया ये पंची इंजन से टकरा कर जल रहे थे लोगों को जल्द ही पता चला कि इंजन में आग लग गई है पाइलेट को पता चला कि जल्द से जल्द प्लेन को नीचे ना उतारा गया तो सारे प्रवासी मारे जाएंगे वापस लोट जाने के लिए इतना समय भी उनके पास नहीं बचा था इसलिए पाइलेट्स ने विमान पास के हटसन नदी में उतारने का फैसला लिया प्लेन मुश्किल से पानी में सेफ लेंडिंग कर सका और उन्हें लाइफ गार्ड्स ने बचा लिया बेहदी सासी इस निर्णय ने आखिरकार 6 क्रू मेंबर्स और 150 प्रवासियों की जान बचा ली हम सब को पता है कि प्लेन की मदार पाइलेट्स के उपर होती है इसलिए कठीन समय में वो पाइलेट्स ही होते हैं जो हीरो बन कर सामने आते हैं एक युक्रेनियन पाइलेट्स जो की तुर्किस कमपनी का जहाज उड़ा रहे थे उन्होंने तूटे हुए कॉक्पीट और कांच से लगबग कुछ ना दिखाई देने वाले हालात में और कॉक्पीट तूट गया कांच में क्रैक की वज़े से पाइलेट्स कुछ भी देख नहीं पा रहे थे कि कुछ ना कुछ भयानक होने वाला है क्योंकि प्लेन के अंदर धुमा दिखाई देने लगा था पाइलेट्स को प्लेन के सामने बस अंजान चमक दिखाई दे रही थी ऐसा तभी होता है जब हवाई जहाज किसी तुफान से टकरा जाता है पर दूर दूर तक किसी भी तुफान के नामों निशान तक दिखाई नहीं दे रहे थे प्लेन के चारों इंजन में आग लग गई थी पाइलर्स ने वापस लोटने का निर्णय ले लिया मौत का इंतिजार कर रहे डरे प्रवाशियों के लिए बहत खुशी की खबर आ गई की प्लेन का एक इंजन काम कर रहा है और धीरे धीरे बाकी तीन इंजन भी काम करने शुरू हो गए आखिरकार ये प्लेन जाकरता इंडोनेसिया में सफलता पुर्वक लैंड हो गया जांच के बाद पता चला कि ज्वाला मुखी में हुए उद्रेक की वज़े से जो राख हवा में फैली थी उसी का ये परिणाम था बोइंग 737 या अमेरिकन फ्लाइट जो एलो से लेके होनोलूली इस 35 मिनिट के सफर के लिए जा रही थी इस छोटी सी जर्नी में प्रवासियों के ऐसे डरा देने वाले एहसास का अनुभव हुआ जो वो फिर कभी भी लेना नहीं चाहेंगे फ्लाइट के टेक ओफ के 23 मिनिट प्लेन 7300 मीटर की उचाई पर पहुँचने के बाद हवा का दबाव कम होने की वज़े से कुछ प्रवासियों के सर के उपर से छट उड़ गई सर के उपर छट ही नहीं है तता भरी ठंड में तेज हमाओ का सामना करना पड़ रहा ये देख लोग बुरी तरह से घबरा गए इससे बुरी बात ये थी कि प्लेन के दो इंजन में से एक इंजन बंध हो गया प्लेन 3000 की मीटर के अंतर पर पहुंसते पहुंसते पैसेंजर्स को 310 मिल पर होर की गती से बहती हवा का सामना करना पड़ रहा था वो कहते हैं न अंत भला तो सब भला आखिरकार ये प्लेन अपने क्रू मेंबर्स और सारे प्रवासियों के साथ पूरी सफलता के साथ लैंड करने में सफल हो गया इस एक्सिडेंट को इतिहाज के सबसे खराब प्लेन एक्सिडेंट के रूप में जाना जाता है बीच एक ऐसी जगह है जहाँ आप अपना खाली समय बिताने जाते हो सनबात लेना, पानी में लहरों के साथ मजे करना, ठंडी हवा का एहसास लेना इन चीजों के सिवाए सबसे अजीब आप बीच पे क्या इमेजिन कर सकते हो कैरिबियन सेंट मार्टीन आइलेंड के माहो बीच पे वक्त गुजारने वाले सैलानियों को इन सब के सिवाए और भी बहुत कुछ देखने को मिलता है इस बीच के बिलकुल सामने एक इंटरनेशनल एयरपोर्ट है इस एयरपोर्ट पे लैंड होने वाले प्लेच से 10 मीटर की उचाई से होकर गुजरते है जेट इंजन से निकलने वाली हवा बहुत तेज गती से निकलती है एयरपोर्ट अधिगारियों से मिली चेताउनी के बावजूत इस तेज बैती हवा से लोग रोमांच लेने का मौका नहीं छोड़ते यहां लैंड होने वाले प्लेन की हर लैंडिंग लोगों के लिए बेहदी खतरनाक होती है